कितने लोग जानते हैं जिसों का मुझता है कि राज अलग होने के बाद जो सबसे पहले काम होना चाहिए तो अब शुरू हो रहा है वन अधिकार अधिनियम बने वे कितने वर्सों हो गया लेकिन जमीन तो है नहीं बिस वर्सों में या उससे पहले भी इस विशेप पर कोई विशेज ध्यान रहा ही नहीं वनो पर निर्भर आधिवासियों और अन्नि लोगों को वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहत वन अधिकार पट्टा देने के लिए मुकमंत्री हिमन सुरेन ने एक बड़े अभियान की सुरुवात की है जी हाँ इस अभियान का नाम है अबुआ बीद दिसोब अभियान यानि मुकमंत्री हिमन सुरेन ने इस अभियान की सुरुवात की है और अभियान की सुरुवात जो है उन्होंने पारंपरिक नागाड़ा बजार करक्रिया है वही मुखमंत्री हेमन सुरेन ने इस अधिनियम के बारे में लोगों को जानकारी भी दिये है और उन्होंने इस अभियान को सफल बनाने के लिए अधिकारियों को सत निर्दियस भी दिये है तो आईए सुनाते हैं कि मुखमंत्री हेमन सुरेन जो है इस मौके पर क्या कुछ कह रहे है मैंने कई बार अपने पदादिकारियों को कहा है कि यह राज थोड़ा सा और सब राजियों से अलग इसकी संस्कृति है सिस्टर चार है सभ्यता है यहां के लोग के बारे में वेलफ़र सेक्रेटरी साहब ने आपको बताया ही यहां के लोग किस तरीके से हैं किस तरीके स्थे रहते हैं और मुझे लगता है कि राज अलग होने के बाद जो सबसे पहले काम होना चाहिए वो अब सुरू हो रहा है 30% के लगबग 20% हमारा राजम और जंगल जाड मिलाकर के कह लें तो लगबग 50% खेती बाड़ी योग उतना नहीं है जितना जंसंख्या के रूप में अगर हम देखें लेकिन हमारे 80% लोग इनी चीजों पर निर्वर है कैसे निर्वर है मातर 20% लोग जो बजार में सहरों में हैं और बाकी सभी लोग खेती बाड़ी पर हैं लेकिन जमीन तो है नहीं वन अधिकार अधिनियन बने हुए कितने बरसों हो गए लेकिन मुक्स अचीवजी ने भी उस विशे को लेकर बहुत संचिप में बहुत क्रिस्पी बातें आपके समख रख दिये मुझे नहीं लगता है उससे बातों को दोरानी क्यों सकता है मुझे लगता है कहीं न कहीं 20 वर्सों में या उससे पहले भी इस विशे पर कोई विशेज ध्यान रहा ही नहीं ये लगता है सरकारी कारी की विवस्था में ये कूडे के धेर पर रखा हुआ ये अधि था और शाइद यहीं वज़ा है कि आज हम बहुत हुजजतों के बाद वन अधिकार को एक मुहीम का सकल देकर हमें उतरना पड़ रहा है कई राजों ने तो अगर आप दूसरे राजों को देखेंगे जहां पर आदिवासियों की भी बहुलता कम है लेकिन वहां पर वन अधिकार के तहट पटों का वित्रण इस तरीके से हुए हैं कि आज मंच पर अगर या शबा में बोलने हमें भी थोड़ा अच्छा नहीं लगता है कि वह भी और वहां के भी बिरोक्रेट्स यहां भी हमारे बिरोक्रेट्स वहां भी आईकेस आईफेस आईफेस के लोग हैं यहां भी हैं भरे पड़े नहीं यह काम करने भी अंतर क्यों आता है ऐसा नहीं है कि आप नहीं कर सकते हैं बहुत सारे ऐसे काम हम कर रहे हैं आज के में जो काफी सभलता फुरुवक आप सब मिलके कर रहे हैं तो वन अधिकार अधिनियम 2006 के तहट जिस तरह से आज मुखमंत्री हेमस्वरेन ने अभवा वीर दिसोम अभ्यान की सुरुवात की है इस अभ्यान से कहीं न कहीं उन लोगों को यानि जारखंट के अधिवासियों को लाब मिलेगा जो अधिवासी जो है वनों पर निर्फर रहते हैं अब देखने वाली बात होगी कि इस अभ्यान को सफल बनाने के लिए जिस तरह से मुखमंत्री हेमस्वरेन अधिकारियों को सक्त निर्देश दिये हैं तो देखने वाली बात होगी कि ये सक्त निर्देश के बाद इस अभ्यान को किस तरह से सफल बनाएगा सकता है तो आप देखते रिये दर्स नीच रांची से मैं महान कुमार